Drishti IAS के डेली करंट न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। डेली करंट न्यूज में चर्चा का विषय है, सभी वयस्कों को लगेगा Covid-19 का booster dose. हाल ही में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी घोषणा के मुताबिक अब सभी वयस्कों को COVID-19 का booster dose लगाया जा सकेगा। इसके अनुसार 18 वर्ष से अधिक उम्र के सभी व्यक्ति COVID-19 vaccine का booster dose लगवा सकेंगे। यह सुविधा 10 April 2022 से सभी निजी टीकाकरण केंद्रों पर उपलब्ध होगी। वे सभी जिनकी आयु 18 वर्ष से अधिक है और जिन्होंने दूसरी डोज लेने के 9 महीने पूरे कर लिए हैं, इस डोज के लिए पात्र होंगे। इसमें तीसरी खुराक व्यक्ति की दूसरी खुराक के समान होगी, यानी यदि दूसरी डोज Covaxin या Covishield थी तो तीसरी खुराक भी उसी के समान होगी। गौरतलब है कि स्वास्थ्य कर्मियों, frontline workers और वरिष्ठ नागरिकों के लिए booster dose और पहली व दूसरी डोज के लिए सरकारी टीकाकरण केंद्रों पर चल रहे मुफ्त टीकाकरण कार्यक्रम को पहले की तरह जारी रखा जाएगा। जान लेते हैं इससे जुड़े कुछ अन्य तथ्य। आंकड़ों के अनुसार 15 वर्ष से अधिक आयु की लगभग 96% आबादी ने COVID-19 vaccine की कम से कम एक खुराक ली है, जबकि 15 वर्ष से ज्यादा उम्र की आबादी में से लगभग 83% ने दोनों खुराक प्राप्त की है। इसके अलावा 12 से 14 वर्ष की आयु की 45% जनसंख्या को पहली खुराक दी जा चुकी है। वहीं स्वास्थ्य कर्मियों, frontline workers और वरिष्ठ नागरिक जन समूह को 2.4 करोड़ से अधिक एहतियाती खुराक दी गई है। प्रिय व्यूअर्स, इसी टॉपिक को इंग्लिश में देखने के लिए देखिए Drishti IAS English YouTube channel.